Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे इधर आकर बैठो, उधर जाकर खेलो, इधर आकर बोलो, उधर जाकर पढ़ो। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को english में बोलने के लिए देखते हैं कि कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले कम या फिर गो, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर आने के बारे में बात हो रही है तो कम आएगा और अगर जाने के बारे में बात हो रही है तो गो आएगा। इसके बाद एंड आता है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में हेयर या फिर देयर, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर इधर आकर किसी काम को करने के बारे में बात हो रही है तो हेयर आएगा और अगर उधर जाकर किसी काम को करने के बारे में बात हो रही है तो फिर देयर आएगा। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। इधर आकर बैठो, come and sit here, come and sit here. उधर जाकर पढ़ो, go and study there, go and study there. इधर आकर बोलो, come and speak here, come and speak here. Mummy सो रही हैं, उधर जाकर खेलो। Mother is sleeping, go and play there. Mother is sleeping, go and play there. इधर आकर पूछो, come and ask here, come and ask here. उधर जाकर चिल्लाओ, go and shout there, go and shout there. इधर मेरे सामने आकर लिखो, come and write here in front of me, या फिर come and write here before me. उधर जाकर फोन पर बात करो, go and talk there on phone, go and talk there on phone. अब दो सेंटेंसेस आपके होमवर्क के लिए, इधर आकर खाओ और उधर जाकर TV देखो। इन दोनों सेंटेंसेस को हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।